प्यारे बच्चों, आप सबको मेरा प्यार भरा नमस्ते। आप सब अपनी पढ़ाई कर रहे हैं ना? साथ में कुछ कहानियाँ भी सुना करिए जो मैं आपको सुनाती हूँ। कहानियाँ ज्ञानवर्धक होने के साथ साथ हमें नैतिकता का भी पाठ पढ़ाती हैं। तो चलिए आज देख लेते हैं ऐसी ही कहानी जिसका नाम है हमला हुआ है। तो ये कहानी है जिसका नाम है हमला हुआ है। इसके ऑदर यानी कि इसको लिखा है कविता सिंह ने और इसके इलस्ट्रेटर यानी कि ये जो चित्र बने हैं सुंदर सुंदर, ये बनाए हैं सुविधा मिस्त्री ने। तो चलिए कहानी सुनते हैं। ओह, बाप रे, बच गया। एक खरगोश है, उसने कुछ तीरों को आते देखा। ये देखो आप पेड़ पे कुछ तीर लग रहे हैं ना, तो खरगोश ने क्या कहा, ओह बाप रे, बच गया। लगता है किसी ने हमला किया है। यह बात राजा को ज़रूर बतानी चाहिए, खरगोश ने कहा। खरगोश, क्या आप राजा हो? मुर्गा ने कहा, नहीं, मैं राजा नहीं हूँ। खरगोश, किसी ने हमला किया है, मैं यह बात राजा को बताने जा रहा हूँ। मुर्गा, चलो मैं भी चलता हूँ। खरगोश, क्या आप राजा हो? एमू, नहीं, मैं राजा नहीं हूँ। खरगोश, किसी ने हमला किया है, मैं यह बात राजा को बताने जा रहा हूँ। एमू, चलो मैं भी चलता हूँ। खरगोश, क्या आप राजा हो? हिप्पो, नहीं, मैं राजा नहीं हूँ। खरगोश, किसी ने हमला किया है, मैं ये बात राजा को बताने जा रहा हूँ। हिप्पो ने कहा, चलो मैं भी साथ चलता हूँ। खरगोश, क्या आप राजा हो? गोरिल्ला, नहीं, मैं राजा नहीं हूँ, राजा तो अंदर है। खरगोश ने कहा, अरे इसका मतलब ये हमला नहीं था। राजा ने कहा, नहीं, कुछ तीर निशाने से चूक गए थे, वादा है आगे से ऐसा नहीं होगा, मुझे माफ़ कर दो। इसलिए बच्चों, किसी भी बात को पूरी तरह जाने समझे अपने विचार व्यक्त नहीं करने चाहिए। हमला नहीं हुआ था फिर भी खरगोश ने सोचा हमला हुआ हमला हुआ और एक अफवाह की तरह पूरे जंगल में उसको फैला दिया। इससे कुछ नुकसान भी हो सकता है। इसलिए बात की सच्चाई तक पहुंच कर ही आप उस बात को इधर उधर फैलाएं, नहीं तो नहीं। स्टोरी आपको कैसी लगी? अच्छी लगी ना? फिर मिलूंगी ऐसी एक और कहानी में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।